आइसेक्ट कालेज आग टेक्निकल एजुकेशन बैकुंदपुर के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमारे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। Good morning students, now today we are discussing about a new subject, a new concept which name is data warehousing and data money. Firstly, first question is data, what is data? सबसे पहले discuss करते हैं, data exactly होता क्या है? So the collection of true and valid information, सही, सत्य और अथार्थ जानकारी का समून. सिंपल सी बात है, जानकारी का समून, ब्यवस्थित तरीके से रखी जानकारी का समून, क्या कहलाता है? Data, data warehouse, ऐसे simply आप बड़े large amount में किसी प्रोड़क्त को रखते हो, उसको बुलते हो यह इस particular product का warehouse है, गो डाउन है, गो दाम है, सेम वर सही data को, लार्ग बाउंट में data को डवस्थित तरीके से रखा गया इस particular place में उसको आप नाम देते हो data warehouse, अब देखते है, data warehouse अब देखली है क्या, इस particular उत्मे, इस वीडियो में हम क्या क्या डिस्स करेंगे, वो देखते है, firstly, what and how, introduction, data warehousing, then decision support and OLAP, online analytical processing, then data mining, then looting area, damage and lapse, emails and lapse, यह particular concept है, यह बनको one by one देखते है, data warehousing, OLAP and data mining, इन तीनो concept को हम, इन तीनो concept को हम introduce करेंगे इस वीडियो में, then relations to OLAP, OLTP के बीच में, online transaction processing के बीच का relation, एक case study और इसके वाल, lapse of demand, सबसे पहले, एक producer want to know, एक producer एक बनाने वाला क्या-क्या करना चाहता है, जो भी वो बनाता है किसी customer के दिना market में, वो सबसे पहले customers की पूरी information, such as these information, पूरी information को collect करने का try करता है, which are our lowest and highest margin of customers, effective distribution channel, biggest impact revenue, services को, then competition को, then market products buying को, customers की quality को, सब कुछ discuss करता है, कोई भी एक सामान बनाने से पहले, simple सी बात है, कोई businessman, कोई भी company, कोई लया product launch करने से पहले, customers की requirement लेती है, customers का review लेती है, then data, data everywhere, nowadays, सबसे आदा important है data, जानकारी, information, की information आती कहा है, और क्या-क्या problem face करना परता है किसी भी particular company को organization, first है, I can't find the data, I need data, data is scared over the network, many versions, suitable difference, I can't get the data, I need, need an expert to get the data, एक expert की जरूरत है, एक ऐसे professional की जरूरत है, जो डाटा को प्राप्ट कर सके, I can't understand the data I found, बना सामने वाला user, professional, डाटा को तो प्राप्ट कर लिया, गेट कर लिया, लेकिन डाटा को समझ नहीं पा रहा है, उसके लिए उसको क्या चाहिए, एक ऐसा बना चाहिए, जो डाटा को प्रापर्लीiperट करें, समझाए, उसको प्रापर्ली ऐसे format में रखे, ऐसे format में clear करके रखे, गवस्थीत करके रखे, कि आप उसको जरूरत आने पर समझ सको, तुरली डर्कुमेंटेड है डाटा, उसको हाइडली डर्कुमेंटेड करे, बेटर डर्कुमेंटेड करे, नेक्स्ट है, I can't use the data I found, रिजल्ट्स आर अनेक्सक्टेड, डाटा नीन तो बी ट्रांसफॉर्म, याइड मिन्स अनेक्सक्टेड रिजल्ट आ रहा है डाटा लेने पर, कुछ का कुछ, याइड डाटा नीट तो ट्रांसफॉर्म, इकठा करना चाहिए, डाटा को पूरा इकठा सेंट्रलाइजड हो के दिखना चाहिए, यह सब बेसिक इसूच है, nowadays companies के पास आते हैं, डाटा को हैंडल करने से रिलेटेड, इनी पर्टिकुलर प्रॉब्लम्स के सलूशन के लिए हमको जरूरत पढ़िया डाटा व्यार आखाउंट, अब गाईस यहाँ आपको डिसकस करते हैं, बाईरी डागलीन पुलते हैं, एक उन्होंने डाटा वेरहाउस की दिफिनिशन दिए है, उस डाटा वेरहाउस की दिफिनिशन को हम सब सब पहले समस्के, एस सिंगल, कम्प्लीट अड कंसिस्टें श्टोर आप ए डाटा, अप्टेंट वाराईटी आप डिफिरेंट रिसोर्सें, मेड अविलेबिल तो इन्ड यूजर इन वाट वेरहाउस की दिफिनिशन कोंटेंट, सिंपल सी वार्थ है, सिंगल, कम्प्लीट और कंसिस्टें श्टोर है, रेगुलर श्टोर है किसका डाटा, जहां पर कई प्रकार के डाटा को बनाया जाता है, दवस्थित करीजे से रखा जाता है, जिससे कि उस डाटा को जरूरत आने पर किसी भी प्रकार से समझा जा सके, एक्सेस किया जा सके, और business point of view से working point of view से उस data को implement किया जा सके। यही concept है data warehouse, चाइडनिस ऐसा particular place, ऐसी particular position जहां के large amount में बड़ी मात्रा में data को अलबलग तरीके से दवस्थित करके रखा जाता है जिससे जरूरत आने पर उस data को समधा जा सके, use किया जा सके business और working point of view से next आते है, what are the users saying, users बोलते क्या है data should be integrated across the enterprise के अंदर data integrate होना चाहिए जुड़ा होना चाहिए, summary data है, जो real value of the organization बेवस्थित तरीके से summarized, बेवस्थित तरीके से रखा गया data किछी भी organization का company का real value होता है बहुत बड़ी assets होती है historical data holds the key to understanding data over time that means historical data, पुराना data, history का जो data है पुराना data है, वो किसी भी company की working और उसकी working की strategy को समझने के लिए एक बहुत important key होता है what if capabilities are required, what if ठीक है, क्या यदी, ऐसा होता तो ऐसा हो सकता था, क्या यदी ऐसा होता तो ऐसा हो सकता था, what is capability और यह required होती है data warehouse के case में next है guys, what is data warehousing, again forester research company है, इन्होंने क्या research करके बूला है एक process of transforming data into information and making it available to user in a timely enough manner to make a difference, that means किसी भी normal data को information में convert करना, that means उस normal data को process करना और process करने के बाल normal data किसमे convert हो जाता है information को तो normal data को information में convert करना and making it available to users और उसको users के लिए उपलब्द कराना एक limited time period के, limited time period के अंदर यही concept आपको क्या कहलाता है guys data warehousing evaluation, इसमें evaluation में देखिए 16 के case में batch reports यूज होती थी 17 के case में 70 के जचक में terminal and based DSS और EIS executive information system के यूज होने लगा है 18 के case में desktop data access and analysis tools यूज होने लगा है जिसमें query tools, spread sheets, basically and so on और कही concept है आप 90 के case में data warehouse और integrated online analytical processing engines का यूज किया जाता है जो कि आपके data को काफी fast speed में high processing speed के साथ में access करने है और data में proper working capabilities provide करने है next आते है guys, warehouses are very large databases, simply multiple small small databases को बड़े large amount में जोड़ दिया जाये then we can create a data warehouse, look at this capacity के according, उनकी working के according, उनकी storage के according data warehouse को यहापे define किया गया है then very large databases, nowadays तो कि large databases आप लोगों में देखने होंगे, walmart का है, 24 terabyte का then geographic information system का है, national medical records का है, weather image का है, intelligence agency के videos है यह particular sites दीगे है, इतने-इतने sites के data base available है आप लोगों देख सकते है then data warehousing is a process, क्या process है, it is a process technique for assembling and managing data from various sources, from the purpose of answering business questions which making decisions that were not previous possible, that means ऐसी technique है, ऐसी assembling या ऐसा करीका है जिसके through easy way में आप data को process कर सकते हो, data को process करने के बाद आप ऐसे business related questions का answer देने में capable हो जाते हो, इनको आप पहले नहीं दे सकते थे then decision support databases maintained separately from the organization or personal database decision support system के database है, यह आपके organization में separately अलग-अलग device करते हैं, अलग-अलग store करके रखे जाते हैं, इनकी working भी अलग होती है then data warehouse, data warehouse is subject oriented, first characteristic है भाई, always data warehouse क्या होने चीए subject के उपर based होना चीए, जो work कर रहे हो उसके उपर based होना चीए integrated होना चीए, जूड़ा होगा होना चीए, पूरे small-small, चोटे-चोटे databases आपस में जूड़े होने चीए integrate होने चीए, common use के लिए एक basic objective को achieve करने में capable होने चीए next है time wearing, that means इसकी timing जो है जरूरत के मिसार आप कम या जादा कर सके यह variety होनी चीए, flexibility होनी चीए, याना non-bullet है, जैसे ही आपने working point किया, count point किया, आपका database automatically memory से erase नहीं होना चीए, store होके रहना चीए, data warehouse को कि आप दुबारा भी उसका use कर सके collection of data is used primarily in organization decision making, the simplicity was the data collection, data information का collection, इसको primary base में organization की decision making में help में लिया जाता है, जिसका use करके आप primary base में किसी भी company के decision making को easy बनाने के लिए use करते हो, यही concept आपका कहला हैगा data warehouse नेक्स्ट आते हैं, explore farmers and tutors, farmers and tourists, explorers, farmers and tutors, इसको समझने को जिस करें, simply, tourist क्या करता है, browse information, harvested by the farmer, that means tourist क्या करेगा, ऐसी information को search करेगा, ऐसी particular information को search करेगा, जिसको farmer access कर सकता, then harvest, farmers क्या करेगा harvest information from the access path, उस access path को harvest information from the known access path, known access path को farmer access करेगा, कौन-कौन से रास्ते हैं जाने के, कौन-कौन से रास्ते जाने के लिए use किये जा सकते हैं, then explorer है, उन unknown, previously unexpected rewards को, और detailed data को क्या करेगा, hide करेगा, ठीक है, रोग देगा, that means ऐसी information जिसकी आपको जरूरत है, उन्हें information को आपको देगा, और जिन information की आपको जरूरत नहीं है, उन्हें information को एवलेबिल नहीं करें, next आते हैं, data warehouse का architecture, यह simple सा data model है, इसको आप as it is देख सकते हैं, relational database model, entity ERP model है, purchase based data model है, VC data है, data data की usability है, then data warehouse engine है, optimized loader है, extract planning है, analyze query, in particular पूर की पूरी concept को आप देखिए, यह overall आपका data warehouse का architecture को define करका, next thing data warehouse for decision support and reality, data warehouse का decision support और online analytical engine में, analytical processing engine में कैसे यूज कर सकते हैं, next thing is to, putting information technology to help the knowledge worker make faster and better decision, simple सी बात है, information technology क्या करती है, worker को better और अच्छा decision लेने में help करती है, which of my customers are most likely to go to the competition, बिल्कुल competition की नहीं करना पूर्टा, customers को सही और सही चीज़ भीए, what product promises have the biggest impact on revenue, that means, this particular product का, promotion करने से आपका इंपका revenue बठेगा, फिक है, क्या customer competition के लिए प्यार है, क्या customer के सामने में आपके product के face करने में कौन-कौन से competition आ रहे है, how did the share price of the software companies, आपके company के share prices, आपके project के, आपकी working में आपके customers में कौन-कौन से issues create कर रहे है, यह कुछ ऐसे decisions हैं, ऐसे case हैं, यहाँ पर decision support system, यानि कि आपका data warehouse आपके decision support system को help करता है, first, which of my customers are most likely to go to the competition, कौन से customers हैं, जो की competition most likely competition पसंद करते हैं, then promotion has the biggest impact revenue, promotion का विज्यापन का किते लोगों किते लोगों के उपर reflect पड़ता है, revenue में क्या असर पड़ता है, then share price और company की reputation का आपके product के क्या असर पड़ता है, next decision support, use the manage and control business, manage और control करने के लिए business को, data is historical or point in time, simple ziva तो historical और एक type को एक ही focus करता है, एक ही working को focus करता है, next optimize for inquiry rather than update, inquiry update करने के लिए optimize करता है, ready रहता है, next use of the system is loosely defined and can be ad hoc, that means loosely defined system को flexible system होता है, जिसको आप अपनी requirement के according, flexible रखते हो और change कर सकते, used by the managers and end users to understand the business and make it match, ये managers और end users, that means users के दोरा और managers के दोरा use किया जाता है, किसी भी business को, किसी भी problem को समझने के लिए और उसके according better decision find out करने, data mining, data warehousing, that means data warehouse, that means बहुत बड़ी मात्रा में, large amount में data को आपने store करके रखता है, then उस large amount में रखे गए data में से अपने required data को निकालना, यही concept है mining, then data mining, we want to know, data mining helps extract such information, data mining का use करके आप कौन-कौन से information को सच कर सकते हो, इस concept में आप उन concept को, उन information को देख सकते हो, simple सा है, which of my customers are likely to be the most loyal, कौन से most loyal है, emphasize है, anti-user है, only 2500 LR, airline mines, कौन से कोई भी criteria के according information search, product के price के according information search, यह पूरा concept आप data mining के truth, that means any kind of data retrieving, जैसा data आप चाहते हो, जैसा data retrieve कर पाओगे data mining के, application areas, data mining के application areas का है, finance में, credit card analysis करने के लिए, insurance के case में, claims और fraud के analysis करने के लिए, telecommunication के case में, call required के analysis के लिए, transport के case में, logistics management के लिए, consumer goods के case में, promotion के analysis के लिए, data service provider में value added data के लिए, और utilities के case में power usage analysis के लिए, तो guys, यह हुए हमारे basic data mining के users, data mining, हमारा next video होगा data mining के लिए, आप wait करिये हमारे next video का, thank you for watching us. कर तो